दोस्तो देश भर में लॉकडाउन होने की कारण इस समय हर कोई घर में खुद को कैद रखा हुआ है और घर की साफ सफाई का विशेश ध्यान रख रहा है विशेश की भी कहते हैं कि यदी घर में हर दिन जाडू के साथ पोचा भी लगाया जाए तो संक्रमन का खत्रा घटता है साथी सांस से जुली बिमारियों से भी उसकी सुरक्षा होती है बैट कर पोचा लगाने से पुरे शरीर की कसरत हो जाती है इन फायदों का लंबे समय तक शारीरिक लाव लेने के लिए जरूरी है कि आप लॉकडाउन खुलने के बाद भी घर में साथ सफाई करने की आदत को बनाई रखें माई गयर फ्रेंज क्या आप जानते हैं एरोबिक्स एक्सरसाइज है पोचा लगाना घर के फर्ष की सफाई करने से संक्रमन की आशंका तो घटती ही है इसका फायदा व्यायाम के तौर भी मिलता है अगर आप रोज एक्सरसाइज नहीं कर पा रही है तो अपने घर में खुद पोचा लगाने की आदट डाले ये बेहतरीन एरोबिक्स एक्सरसाइज है जिससे पूरे शरीर का व्यायाम हो जाता है इसका सीधा फायदा फिपड़े को होता है एक घंते तक अगर सफाई की जाए तो 150 से 200 कैलोरी बॉन की जा सकती है इक अध्यन के अनुसार अगर 20 मिनट घर की सफाई को दे तो मानसिक रूप से हलका पैन महसूस करेगा बार बार मूट खाराब होने जैसे समस्या भी नियंत्रित होगी वही सिंटर फार डिजिस कंट्रोल एवं प्रिवेरिशन का कहना है कि घर की सफाई करने से संक्रमर का खत्रा घटेगा जैसे जुखाम दूर होगा अगर आपकी आँखों से पाली निकलता है या नाग बह रही है तो डॉक्टर के पास जाने से पहले घर की सफचता पर ध्यान दे एक शोत के अनुसार बेडरूम और लिविंग एरिया में रोज पोछा ना लगाने से एलर्जी के प्रती संवेदनशील लोगों की तवियत खराब होने की संभावनाई बढ़ जाती है लोगों को जुखाम, छी, शरीर पर लालदाने निकलने जैसी आमसमस्याएं भी पैदा होने लगती है सांस के मरीजों गुलाब हर दिन पोछा लगाया जाए तो घर में धूल के कण नहीं कठे होंगे ये कणी घर के अंदर की बायू शुद्धता में भूमिका निभाते हैं इसलिए विशेशव्य मानते हैं कि घर में हर दिन जाडू के साथ ही पोछा भी लगाना चाहिए अगर आपके घर में कोई सांस का मरीज है तो ये बहुत जरूरी हो जाता है सफाई के दोरान पैदान और कार्पेट को भी अच्छी तरह जाड़ ले दुरगटना से बचेंगे फर्ष पर रोज पोछा ना मारने से धूल के कण बढ़ जाते हैं और वे फर्ष में फिसलन पैदा करते हैं जिससे गिरने का डर बना रहता है अगर आपके घर में बच्चिया भुजूर्ग हैं तो उनकी सुरक्षा के लिए जरूरी है कि फर्ष पर पोछा रोज लगाएं साथी फर्ष साफ होने से किटाणू का खत्रा नहीं रहेगा और घर में घुटने के बल चलने वाले छोटे बच्चों की सिहत ठीक रहेगी तुरक्षी इन बातों का खयार घर को साफ रखें और पोछा जरूर लगाएं भई फिट रहेंगे आप तभी तो फिट रहेगा इंदिया सबस्क्राइब करें टोटल भक्ति को अब हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बिल आइकन को दबाना ना भूलें